हेलो माय डियर वंस, आज इस वीडियो में बात करने वाली हूँ सिक्स स्टेप्स के बारे में जो आपको OCD के जाल में फंसा देते हैं। हम इस वीडियो में बहुत कुछ सीखेंगे, तो लास्ट तक देखना है, शेयर ज़रूर करना है, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिए, ऐप को डाउनलोड कर लीजिए ताकि आप डेली ब्रीदिंग एक्सरसाइज मेडिटेशन करें और अपने दिमाग को शांत रखें, क्योंकि शांत दिमाग आपको OCD से बाहर निकलने में बहुत मदद करने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं। ये हैं six traps of OCD। Perfectionism. Perfection एक इल्यूजन है। जो भी लोग बहुत ज़्यादा हर चीज़ को परफेक्ट करने के चक्कर में रहते हैं वो हाईली एंग्शियस फील करते हैं, क्योंकि उनका ब्रेन हर चीज़ को फिक्स करने में, एक सर्टेन कैटेगरी में फिट करने में, एक परफेक्शन के लेवल को अचीव करने के चक्कर में उनको बार बार रिमाइंडर भेजता रहता है। और जब भी आपके दिमाग में बार बार कोई भी रिमाइंडर्स आएंगे, आप उस पर एक्शन लेंगे तो वो लर्निंग और स्ट्रांग होती चली जाएगी। सो आज से याद रखेंगे कि परफेक्शन एक इल्यूजन है, हमें परफेक्शन के चक्कर में पढ़ना बंद करना है, क्योंकि परफेक्शन से OCD ट्रिगर होती है। कोई भी आप देख लीजिए कि ना, बहुत सारे लोगों को अलग-अलग तरीके से परफेक्शन आ सकता है। कपड़े पहनने में भी आ सकता है, चीज़ों को अरेंज करने में भी आ सकता है, बोलने में भी आ सकता है, सोचने में भी आ सकता है। किसी भी चीज़ में परफेक्शन की OCD ट्रिगर हो सकती है, क्योंकि कोई OCD का एक सब टाइप नहीं है, OCD के अनगिनत सब टाइप्स हैं। तो आपको परफेक्शन से दूर रहना है। दूसरा है ओवर एस्टिमेटिंग पर्सनल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़। देखिए, रिस्पॉन्सिबल होना अच्छी बात है, लेकिन अगर आप बहुत ही ज़्यादा अपने आप को ओवर रिस्पॉन्सिबल मानते हैं सो आप बहुत ज़्यादा एंग्शियस फील करते हैं। थोड़ा सा फ्री छोड़ दीजिए अपने आप को। आपने हर चीज़ का ठेका नहीं लेना है। आपके घर का हर इंसान अपनी अपनी ज़िंदगी के लिए रिस्पॉन्सिबल है। आप दूसरे की हेल्थ की कितनी भी चिंता कर लीजिए, लेकिन अगर वो हेल्थी नहीं खाएगा, एक्सरसाइज नहीं करेगा, अच्छा नहीं सोचेगा, तो उसकी हेल्थ आपके सिर्फ सोचने मात्र से या कुछ कंपल्शन करने मात्र से ठीक नहीं रहेगी। आपको हर चीज़ की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने की ज़रूरत नहीं है। जो हो रहा है होने दीजिए, जो होगा वो देखा जाएगा। सबको यहाँ पर इंडिविजुअली कैपेबल बनाकर भेजा है अपनी अपनी ज़िंदगी की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने के लिए। लेकिन जब भी आप अपने आप को ओवर रिस्पॉन्सिबल मानते हैं तो डेफिनेटली आपका स्ट्रेस लेवल बढ़ा रहेगा, वो स्ट्रेस आपका एंग्जाइटी में बदलेगा और आपका माइंड उसके लिए तरह तरह के इंट्रूसिव थॉट्स प्रोड्यूस करना स्टार्ट करेगा। तीसरा जो है ओवर एस्टिमेटिंग थ्रेट्स। थ्रेट तो होती है ना, आसपास कितनी सारी थ्रेट्स होती हैं। सो बाहर की थ्रेट्स इतना शायद हमें इफेक्ट नहीं करती हैं जितना हमारे अंदर की थ्रेट्स इफेक्ट करती हैं। और ओवर एस्टिमेशन कि ठीक है, है कोई खतरा, लेकिन क्या इतना खतरा है? नहीं, इतना नहीं होता। जब भी हम किसी भी थ्रेट को ओवर एस्टिमेट करते हैं, यानी कि उसे एक एंगल से ही देखते हैं और मल्टीपल एंगल से नहीं देखते हैं, ये देखते ही नहीं है कि इस तरीके की सिचुएशंस को कैसे फेस करना है, या आज तक जिन लोगों ने फेस किया है उनके एग्जाम्पल्स को ही नहीं देखते हैं, सीखते नहीं हैं, बस ओवर एस्टिमेट करते रहते हैं। तो ये भी आपके ब्रेन को हाईली एंग्शियस रखता है।
वहीं से आपका फियर ट्रिगर होता है, क्योंकि आपका फियर सेंटर ओवर स्टिमुलेटेड रहता है और फिर वो उस तरीके के इंट्रूसिव सजेशंस आपको जस्ट सेफ्टी बिहेवियर परफॉर्म करने के लिए भेजता रहता है। क्योंकि अगर आपको थ्रेट फील हो रही है तो आपको सेफ्टी बिहेवियर करने के लिए आपका माइंड लगातार पुश करेगा, क्योंकि सबसे पहले आपको पता ही है ना, हमारे ब्रेन के लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, हमारा सर्वाइवल। और क्या है, थॉट एक्शन फ्यूजन। इसका मतलब ये होता है कि अगर आपको थॉट आ रहे हैं तो ऐसा लग रहा है कि वो इक्वली ऐसे हैं जैसे कि आपने उन पर एक्शन ले लिया। किसी को अगर गला दबाने के आ रहे हैं तो ऐसे कि जैसे सच में इतना ही गिल्टी फील करना है कि जैसे गला दबा ही दिया हो, हाय ऐसे क्यों हो रहा है, या थॉट आ रहे हैं तो ऐसा हो ही जाएगा, या ऐसा कर ही दिया जैसा गिल्ट फील होता है, इसे कहते हैं थॉट एक्शन फ्यूजन। आपको समझना है कि थॉट जस्ट थॉट्स हैं। आपको कितना भी गंदे से गंदा वाहियात थॉट आ रहा है, लेकिन उसके लिए गिल्टी फील करने की आपको कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप इतना एंग्शियस हो रहे हैं, परेशान हो रहे हैं, ये इसी बात का एविडेंस है कि आप ऐसा कुछ चाहते नहीं हैं, ना आपने कभी ऐसा किया और ना ही आप ऐसा करना चाहते हैं। लेकिन थॉट से ही इतना ज़्यादा परेशान हो जाना, अब कुछ भी ऐसे दिमाग में आ रहा है, अलग-अलग थीम में अलग-अलग चीज़ें आती हैं, तो लोग अपने थॉट से ही बिल्कुल ऐसे परेशान हो जाते हैं कि जैसे सच में उन्होंने कोई चोरी कर ली है, सच में किसी को हार्म कर दिया है, सच में कंटामिनेट कर दिया अपने थॉट से। कुछ भी ऐसा नहीं होता है। इसी तरीके से इंटॉलरेंस ऑफ अनसर्टेनिटी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। लाइफ अनसर्टेन है इसीलिए ब्यूटीफुल है। जब तक आप अनसर्टेनिटी को एम्ब्रेस नहीं करोगे, आपके अंदर एक वरी की चेन बनती रहेगी। जो लोग भी अनसर्टेनिटी को एम्ब्रेस करते हैं वो वरी नहीं करते हैं, लेकिन जो भी अनसर्टेनिटी के लिए ओके नहीं होते हैं सो वो सर्टेन करने में लग जाते हैं, चीज़ों को फिक्स करने में लग जाते हैं, इसलिए ओवर थिंकिंग डेवलप होती है और वरी की चेन होती रहती है। आपको अनसर्टेनिटी को ब्यूटीफुल मानकर, लाइफ को एक सरप्राइज मानकर कि जो होगा जब होगा देखा जाएगा, एक्सेप्ट कर लेना है और खुशी-खुशी इसी मोमेंट में रहना है। इसी तरह से ओवर कंट्रोल ऑफ थॉट्स, अरे बाबा रे, थॉट्स तो आएंगे, सत्तर अस्सी हज़ार थॉट्स ऐसे मच्छर भिनभिनाते रहते हैं ना, ऐसे थॉट्स आते रहते हैं। क्यों थॉट्स को कंट्रोल करना है? थॉट्स को कंट्रोल नहीं किया जा सकता। जो आपके कंट्रोल से बाहर की बात है उस पर ज़्यादा दिमाग लगाओगे, उस पर ज़्यादा एफर्ट्स डालोगे, कोशिश करोगे तो बार बार क्या होगा, निराशा ही हाथ लगेगी। जो आ रहा है आने दो, थॉट से कुछ नहीं होता है। थॉट आने का कोई ये मतलब नहीं होता है कि आप उस पर एक्शन ले ही लोगे या आप सोच रहे हो कि मैं अपने थॉट्स पर कंट्रोल करूं। बहुत सारे लोग तो क्या होते हैं, बड़ा रिस्ट्रिक्ट कर लेते हैं, ना कोई इन्फॉर्मेशन जाएगी ना उस तरीके के थॉट आएंगे। अरे जो अंदर डाटा है वो भी मल्टीप्लाई होकर रिफ्लेक्ट होता रहेगा, क्योंकि आप उस थॉट से बचने का भी एक्शन ले रहे हो, आप उसे कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हो कि ऐसे मेरे को ये नहीं सोचना है। जब आप ये बोलोगे मुझे ये नहीं सोचना है, उस पर ही आपका दिमाग और जाएगा, क्योंकि ये भी एक एक्शन है।
आपको समझना है कि थॉट्स पर कोई कंट्रोल करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि थॉट्स ऑटोमेटिकली जो भी आ रही हैं वो तो अपने आप ही आएंगी। जब आपका रिस्पॉन्स बंद हो जाएगा तब आपके थॉट्स अपने आप ही कंट्रोल हो जाएंगे। तो बस इन सिक्स ट्रैप से आपको बचना है, क्योंकि ये बहुत बड़े रिस्पॉन्सिबल हैं आपकी OCD की साइकिल को बार बार घुमाते रहने में, और यही आपके OCD को ट्रिगर भी करते हैं और यही उसे मेंटेन भी करते हैं। तो जब आप अपने अंदर इनकी लर्निंग को ख़त्म कर दोगे और बिल्कुल इजी हो जाओगे कि भाड़ में गया परफेक्शन, मुझे नहीं करना, मुझे नहीं इतना रिस्पॉन्सिबल बनना, मैं तो थोड़ा सा लापरवाही सही। इसी तरीके से थ्रेट जो भी है, आओ मैं डट कर सामना करने के लिए तैयार हूँ। थॉट्स और एक्शंस में बहुत अंतर होता है भाई, ऐसा नहीं होता कि थॉट आ रही है तो ऐसा हो ही गया, मैंने कर ही दिया है। और अनसर्टेनिटी हाई ब्यूटीफुल है, मैंने तो गले लगा लिया अनसर्टेनिटी को, अनसर्टेनिटी है इसीलिए तो लाइफ में इतना सरप्राइज़ है। इसी तरह से ओवर कंट्रोल ऑफ थॉट्स, अबे जो आ रहा है आने दो, मुझे नहीं करना कोई कंट्रोल वंट्रोल, ये तो दिमाग में इस तरीके से आएगा ही, और मन विचारों से नहीं घिरेगा तो कौन घिरेगा। सो, सबका अपना अपना फंक्शन है पूरी बॉडी में, जो हो रहा है होने दो, बस इस तरीके से कैजुअल हो जाओ, फिर देखो तुम्हारा OCD कैसे तुम्हें छोड़ कर जाता है। मुझे ऐसा लगता है कि आप भी चाहते हो OCD बैठा रहे, नहीं चाहते ना, तो फिर इन बातों का खास ख्याल रखना, OCD भाग जाएगा। कह दो भाई उसे, जा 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 जा। और अब मेरे भी जाने का वक्त आ गया है, आप अपना खास ख्याल रखना, मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में।